Welcome to all of you. Start करते हैं नया सेशन tree में। Tree में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर में, अभी मैंने लास्ट अभी पेपर अपलोड करा था Data Structure का, उसमें भी बहुत पूछा गया है ये क्वेश्चन, और ये आता ज़रूर है, आना चाहिए आपको डिज़ाइन करना कि कैसे हम tree design करेंगे। अगर हमें ट्रेवर्सल दे रखे हैं, दो ट्रेवर्सल कोई inorder और Preorder या inorder या Postorder, दोनों अगर दे रखे हैं, दोनों में से कोई भी दे रखा है, तो हम tree कैसे डिज़ाइन करें, हम कैसे इसका binary tree design करें कि कैसे हम इसे लिख पाएंगे। तो बहुत ही आसान ट्रिक है और इसे आप सीख सकते हैं बहुत जल्दी। आपको ये पता होना चाहिए inorder और Preorder में दोनों में हमारा रूट कहाँ होता है। तो अगर आप देखें inorder में तो रूट बीच में होता है और Preorder में रूट आपका सबसे पहले होता है। Preorder में रूट सबसे पहले होता है और inorder में रूट कहीं बीच में होगा। तो देखिएगा आपको Preorder से पता चल जाएगा रूट कौन सा है हमारा। सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है हमें रूट। जैसे ही हम रूट आइडेंटिफाई कर लेंगे हम inorder में भी उसे भी आइडेंटिफाई कर देंगे। तो देखिए अब हमें पता चल गया दोनों आ, जो ऑप्शंस दे रखे थे हमें, हमें रूट कौन सा मिलेगा। तो हमें पता होना चाहिए Preorder में रूट पहले होता है, Postorder में रूट बाद में होता है। अगर हम इसका रूट देखें तो ये ए होगा, सही है, और ये यहाँ पे। तो दोनों क्वेश्चन को एक साथ नहीं करते हुए पहले खाली रूट की बात करिए, इसे हम बाद में करेंगे और इसे पहले करेंगे। तो हमें रूट आइडेंटिफाई हो गया सबसे पहले। अब हमें tree design करना, तो हमें सबसे पहले तो पहली टिप्स मिल चुकी, that's the F, कि एफ हमारा रूट होगा tree का, ये तो बिल्कुल क्लियर हो गया। अब कैसे हमें चलना है, चलना हमें Preorder के साथ है, चलना हमें इसके साथ है और देखना हमें inorder को है। तो ध्यान रखिएगा, देखेंगे हम inorder को और चलेंगे Preorder से। तो चलते हैं कि कैसे। सबसे पहले Preorder में सबसे पहले हमें क्या मिलता है, ए। अब देखिएगा एफ के लेफ्ट साइड में है या राइट साइड में है, और जिस साइड में हो उस साइड में लगा दें। तो एफ के सबसे पहले ए चले हम, एफ के किस साइड में आ रहा है inorder में, ये लेफ्ट साइड में, तो एफ के लेफ्ट साइड में लगा दिया हमने, देखिएगा सही है। ए के बाद हमें कहां जाना है, ई पे। ई अब एफ के किस साइड में है, लेफ्ट साइड में या राइट साइड में, तो लेफ्ट साइड में, और ए के भी लेफ्ट में, तो ए के लेफ्ट में, that's the again. ई के बाद हमें अब हमें कहां जाना है, के। के अब हमारा किस साइड में, एफ के लेफ्ट में ही है। एफ के लेफ्ट में देखिएगा ए के राइट में है, एफ के लेफ्ट में, तो ए के राइट में और एफ के लेफ्ट में, तो ये आ गया के। के के बाद सी, सी किस साइड में है, तो देख एफ के लेफ्ट में ही चल रहा है और के के राइट में चल रहा है, और ए के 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 लेफ्ट में और ए के राइट में, तो के के तो लेफ्ट में आ गया, तो सी यहाँ पे आएगा। देखिएगा ए से तो इस साइड है, ये देखिएगा प्रॉपर्टी, ए से तो इस साइड है और के से किस साइड है, के से इस साइड है। तो इससे पता चलता है कि हमें कहाँ, के के इस साइड है और ए के इस साइड है। तो देखिएगा आपको tree में कहाँ लगाना है। अब चलते हैं सी के बाद हमें जाना है डी पे, तो डी किस साइड है, तुरंत डी यहाँ बनाइए। डी के बाद एच, एच किस साइड है, डी एफ के तो इधर है, एफ तो हमारा ये है, एफ के तो इधर है और डी के इधर है, देखिएगा एच, तो हमने एच यहाँ पे नोट कर लिया। एच के बाद क्या है, जी, तो जी किधर आ रहा है, एफ के, एफ के जी इधर ही आ रहा है, देखिएगा सबसे लास्ट में डी के भी इधर आ रहा है, तो डी के इधर आ रहा है, तो ये हो गया जी। अब इसके बाद आया बी, तो बी देखिएगा कहाँ आ रहा है, एफ के डी, डी के भी, डी के तो इधर है इस साइड पे पोर्शन में, देखिएगा ये है ना बी और जी, लेकिन जी से पहले है, तो ये हो गया बी। आई थिंक आपको क्लियर हुआ होगा ये डिज़ाइन पैटर्न बनाना, और इसे आप प्रैक्टिस करिएगा, बहुत ही बढ़िया है और शायद आप इसे डेवलप कर पाए, और इसकी प्रैक्टिस जितनी करेंगे उतना जल्दी आएगा। जैसे कि एक क्वेश्चन और करते हैं, ये Postorder traversal है, तो चलते हैं Postorder भी देख लेते हैं, कोई हार्ड नहीं होते, ये क्वेश्चन बहुत आसान है। तो Postorder traversal क्या कहता है, सबसे पहले हमें क्या पता चल गया, Postorder में रूट सबसे लास्ट में होता है और inorder में बीच में, तो ये पता चल गया कि रूट ए है। अब हमें रूट का पता चल गया है, तो अब हमें इसके tree बनाना बहुत आसान है। चलेंगे किस साइड से, अब आपको सबसे पहले पता होना चाहिए अब हम किस साइड से चलने हैं, तो ये हमें पता चल जाएगा। अब हमें इस साइड से चलना है, पहले हम इस साइड से चल रहे थे, अब हमें इस साइड से। तो सबसे पहले सी मिलता है, तो सी किस साइड आ रहा है देखिएगा, ए के इस side, that's the right side, तो सी आपने सी डिजाइन कर दिया, दैट्स द सी। सी के बाद एच, एच देखिएगा किस साइड है, एच भी देखिएगा ए के राइट साइड में सी है और सी के भी राइट साइड में एच है, तो एच भी आपका कहाँ आ गया। अब एच के बाद के, तो ए के राइट साइड में सी, सी के राइट साइड में एच, एच के राइट साइड में के, ये भी के यहाँ पे आ गया। अब के के बाद जे, अब जे देखते हैं, जे किस, ए के लेफ्ट साइड में, राइट साइड में, राइट साइड यहाँ पे है जे, तो सी के राइट साइड में, सी के, सी का राइट साइड एच आ गया, लेकिन एच के लेफ्ट में है, तो ये यहाँ पे कहीं जे आ गया, सही है। जे के बाद अब हमें एल देखना है, एल कहाँ है, एल देखिएगा सी के तो लेफ्ट में है, सही है, सी के तो राइट में है, जे के लेफ्ट में है, तो ये आ गया एल आपका, सही है ना, ये यहाँ पे एल। डिजाइन बहुत ध्यान से करिएगा। अब एल के बाद जी, जी किस साइड में मिल रहा है, तो देखिएगा ए के राइट साइड में जी मिल रहा है और सी से पहले है, तो ये यहाँ आ गया जी।
बहुत आसान तरीका है इससे करने का, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप करते रहें। अब आपको जाना है बी, बी किस साइड है, ए के लेफ्ट साइड में तुरंत ही बी बनाइए, कोई है ही नहीं तो सबसे पहले बी आ जाएगा। देन बी के बाद ई, बी के देखिए बी जो है, बी तो मिल गया, बी के अब राइट साइड में ई है, राइट साइड में ई आ गया, दैट्स द ई। ई के बाद देखते हैं एफ किस साइड में, तो एफ देखिएगा बी ई के लेफ्ट साइड में, ई के लेफ्ट साइड में ये हो गया आपका एफ कहीं, और लास्ट में होता है डी, तो डी है बी के, that's the D. I think ये क्वेश्चन आपको बहुत क्लियर हुआ होगा और ये पेपर में हर साल पूछा जाता है और इसकी जितनी प्रैक्टिस कर लें, क्वेश्चन देखें पेपर में और करके देखें, डिज़ाइन बनाएं, और आई थिंक आपको क्लियर हो जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं है इस क्वेश्चन को करने में। तो hope so all the best all of you. Practice करते रहिए, जितनी भी प्रैक्टिस करेंगे पेपर को सॉल्व करने की, न्यूमेरिकल आता है इस तरीके से, एक लाइन का क्वेश्चन है ये करना, कोई दिक्कत आ रही है आप मेरे से पर्सनली मिल सकते हैं, आपको पता ही है, मैं आपको बता भी दूंगा कि कैसे हुआ है, तो कभी भी कोई प्रॉब्लम आ रही है आप मिल सकते हैं। Thank you class, thank you for joining the session.